नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल Facts Behind Hindi में। दोस्तों, साल दो हज़ार बीस जब से शुरू हुआ है, हादसे रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। हर महीने एक नई ट्रेजेडी सामने आ रही है। लोग प्रार्थना कर रहे हैं कि साल दो हज़ार बीस जल्द से जल्द खत्म हो। कोरोना संकट के बीच Beirut में हुए खतरनाक एक्सप्लोजन ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। इस एक्सप्लोजन में कई जानें जा चुकी हैं और कई लोग जख्मी हैं। दोस्तों, ये एक्सप्लोजन कैसे और क्यों हुआ, इसकी सारी डिटेल मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। प्लीज वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो देखने के बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर।
दोस्तों, Lebanon की राजधानी Beirut में एक ऐसा एक्सप्लोजन हुआ है जिसने आधे से ज्यादा शहर का नक्शा बदल के रख दिया है। बताया जा रहा है कि इस हादसे में मरने वालों की संख्या अस्सी के ऊपर पहुंच चुकी है और चार हज़ार से ज्यादा लोग घायल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Lebanon इजराइल और सीरिया का एक करीबी देश है। पहले बहुत कम लोग इस देश को जानते थे, लेकिन एक्सप्लोजन के बाद यह देश चर्चा का विषय बना हुआ है। दोस्तों, अब सवाल ये उठाया जा रहा है कि आखिर इतना बड़ा हादसा कैसे हुआ। तो मिली जानकारी के मुताबिक यहाँ पर विस्फोट हुआ है, वह बंदरगाह के पास का एक इलाका है और वहां पर कई बड़ी कंपनियों के गोदाम भी हैं। धमाका बंदरगाह के पास स्थित उस गोदाम में हुआ है। यहाँ कथित तौर से एक जहाज से जब्त किया गया सत्ताईस सौ पचास टन ammonium nitrate रखा गया था। ammonium nitrate की इतनी बड़ी खेप कहां से आई, फिलहाल इसकी जांच चल रही है और यह भी पता लगाया जा रहा है कि आखिर एक जगह पर इतना ज्यादा ammonium nitrate क्यों रखा गया था। दोस्तों, Lebanon के राष्ट्रपति माइकल यो ने विस्फोट को लेकर कहा कि यह फर्टिलाइजर्स और बम बनाने में प्रयोग होने वाला था। सत्ताईस सौ पचास टन ammonium nitrate बिना सुरक्षा के एक गोदाम में करीब छह साल से रखा गया था। यह अवैध था, लेकिन आग कैसे लगी इसकी कोई पुष्टि नहीं है। दोस्तों, ब्लास्ट के जो वीडियो सामने आ रहे हैं उनमें साफ देखा जा सकता है कि ब्लास्ट के चलते मशरूम जैसे बादल बन गए थे। ब्लास्ट के चलते बने ये बादल काफी दूर तक देखे गए। बताया जा रहा है कि ब्लास्ट इतना भयानक था कि Beirut क्षेत्र में घटनास्थल के काफी दूर की इमारतों के शीशे तक टूट गए। वहीं घटनास्थल के पास की इमारतों को गंभीर नुकसान पहुंचा है। आगे मैं आपको इस हादसे की कुछ दर्दनाक तस्वीरें दिखाने जा रहा हूं, जिन्हें देख आपकी रूह कांप उठेगी।
ये थी दोस्तों हमारी आज की जानकारी। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।